कक्षा पहली, विषय गणित, पाठ 28, 41 से 50 का परिचय तथा लेखन। 41 से 50 का परिचय तथा लेखन। बच्चों, पिछली बार हमने 31 से 40 तक के नंबर सीखे। आज हम 41 से 50 तक के नंबर सीखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। ये देखो, मैंने यहां तीलियों के चार बंडल और एक अकेली तीली रखी है, मतलब ये हुए 41। अब मैं यहां माचिस की एक और तीली जोड़ूंगा तो मिलकर ये 42 तीली होंगी। इसलिए हम कह सकते हैं 40 और 2 मिलकर 42 बनते हैं। इस तरह 40 धन 1 और 40 धन 2, ऐसे ही 40 में 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 नंबर मिलाते जाओ तो इससे हमें दहाई और इकाई पहचानने में मदद मिलेगी। बच्चों, इस चार्ट को देखो, इससे हम 41 से 50 नंबर को कैसे पढ़ना है ये सीख सकते हैं। चार दहाई एक इकाई चालीस एक मतलब इकतालीस। चार दहाई दो इकाई चालीस दो मतलब बयालीस। चार दहाई तीन इकाई चालीस तीन मतलब तैतालीस। चार दहाई चार इकाई चालीस चार मतलब चौवालीस। चार दहाई पांच इकाई चालीस पांच मतलब पैंतालीस। चार दहाई छह इकाई चालीस छह मतलब छियालीस। चार दहाई सात इकाई चालीस सात मतलब सैतालीस। चार दहाई आठ इकाई चालीस आठ मतलब अड़तालीस। चार दहाई नौ इकाई चालीस नौ मतलब उनचास। पांच दहाई शून्य इकाई मतलब पचास। तो हम इकतालीस से पचास तक के नंबर पढ़ चुके हैं। तो अब मुझे रिक्त स्थानों के नंबर बताओ। यहां पर क्रम से आने वाले नंबरों का तोरण दिया है, वो भरना है। तो कौन बताएगा बताओ? सर मैं। इकतालीस, तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास। शाबाश, बिल्कुल सही उत्तर दिया है। अब आपको पचास तक के नंबर आसानी से पहचानने आने चाहिए, समझे ना? इसलिए घर पर इनको जरूर दोहराना। हाँ जी सर।